दोस्तों, आज का ये वीडियो प्याज के किसान भाइयों के लिए, जो प्याज की खेती करते हैं उनके लिए ये बहुत ही नॉलेजफुल होने वाला है वीडियो। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्याज में कंद का आकार कैसे बढ़ाएं, उसकी चमक, क्वालिटी और उसकी गुणवत्ता कैसे बढ़ाएं, जिससे कि हमारा प्याज अच्छा क्वालिटी वाला बने और जिससे हमारी प्याज की अधिक उत्पादन निकले। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगा कि यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल डिजिटल किसान पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक तभी कीजिएगा जब वीडियो को पूरा देख ले और जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, वरना डिसलाइक वाला भी ऑप्शन रहेगा। आज के इस वीडियो में मैं जो जानकारी देने वाला हूँ वो जानकारी आपको यूट्यूब पर किसी भी वीडियो में नहीं बताई होगी। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तो प्याज के कंद का आकार बढ़ाने के लिए हमें जो मुख्य पोषक तत्व होते हैं उनके बारे में बात करने वाले हैं। पोटाश तो कंद बढ़ाने के लिए आवश्यक पोषक तत्व माना जाता है, लेकिन उसके साथ साथ जो हमें प्याज की गुणवत्ता और चमकीला बनाने का कार्य करता है उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो ये तो आपको पता होगा कि कैल्शियम और बोरोन का प्रयोग करने से बोरोन प्याज के कंद की चमक बढ़ाता है और कैल्शियम तने को मजबूत बनाने का कार्य करता है। तो इसके लिए मैं आज इस वीडियो में बात करने वाला हूँ कि आप अलग अलग कैल्शियम नाइट्रेट और बोरोन का प्रयोग करते हो अलग अलग लेके, तो इनसे भी बेहतर रिजल्ट देने की बात करें तो ये अभी नया प्रोडक्ट लॉन्च हुआ है। इसमें आपको कैल्शियम और बोरोन और इसके साथ साथ कार्बनिक यौगिक का भी मिश्रण मिलता है। इसमें आपको लिक्विड फॉर्म में मिलता है। इसका प्रयोग करने के बाद अपने प्याज की फसल में दूसरे कैल्शियम नाइट्रेट और बोरोन का प्रयोग करने की कोई आवश्यकता नहीं है। इसके रिजल्ट बहुत गजब के मिले हैं। हमने अपने प्याज की फसल में इनका प्रयोग किया है पहले भी, तो इनके बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिले हैं। तो इसके बारे में बात करें तो ये आपको किसी भी कंपनी का मिल जाएगा कैप करके। उसमें आपको कैल्शियम और बोरोन के साथ साथ कार्बनिक यौगिक जो बीस परसेंट मिलते हैं उनका प्रयोग कीजिए, जो कि आपको अपने मोबाइल की स्क्रीन पर दिखाई दे रही होगी ये बोतल। इसमें केमिकल कंटेंट की बात करें तो इसमें कार्बनिक यौगिक बीस परसेंट मिलता है और इसके साथ कैल्शियम की मात्रा नौ परसेंट है और बोरोन इसमें जीरो पॉइंट चौहत्तर परसेंट मिलता है लिक्विड फार्मूलेशन में। तो इसके डोज मात्रा की बात करें तो इसकी मात्रा आपको सब्जी वर्गीय फसल जब प्याज, लहसुन और इन फसलों में आपको इसका तीन से चार एम एल प्रति लीटर पानी में इसका प्रयोग करना है। और एक एकड़ की बात करें तो इसमें आपको प्रति एकड़ इसे आप डेढ़ सौ से दो सौ लीटर पानी में इसको आपको पाँच सौ से छः सौ एम एल का प्रयोग करना है स्प्रे करने के माध्यम से। इसे आप किसी भी कीटनाशक, कवकनाशी और सूक्ष्म पोषक तत्व उर्वरकों के साथ आप इसको मिलाकर स्प्रे कर सकते हैं, कोई भी इसके साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इसका प्रयोग आप ज़रूर एक बार अपनी प्याज की फसल में प्रयोग करना, नहीं तो आप प्रैक्टिकल भी कर सकते हो। अपने आधे प्याज के खेत में इसका स्प्रे करने के माध्यम से प्रयोग करना और आधे में नहीं करना। इसमें जिस खेत में आप इसका प्रयोग करोगे उसमें आपको बहुत ही चौंकाने वाले इसके रिजल्ट मिलेंगे आपको अपने प्याज की फसल में। आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लीजिए ताकि हमारा मोटिवेशन बना रहे। आपका महत्वपूर्ण समय देने के लिए धन्यवाद। हम मिलते हैं अगले वीडियो में एक लेटेस्ट जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय जवान जय किसान।